हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट ईवीएस के वीक नंबर 12 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है Neighbourhood services. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट है state whether these statements are true और फॉल्स। बच्चों यहाँ पर ये बताना है कि ये जो स्टेटमेंट्स हैं ट्रू हैं यानी कि सही हैं तो ट्रू लिखना है, यदि गलत है तो फॉल्स लिखना है। फर्स्ट है we dial one zero one number to call the police. हम पुलिस को कॉल करने के लिए one zero one number dial करते हैं। तो बच्चे फॉल्स इट मीन्स गलत है, तो यहाँ पर फॉल्स पर निशान लगाएंगे। हम पुलिस को बुलाने के लिए one zero zero number dial करते हैं। नेक्स्ट है we dial one zero two number to call the ambulance. बच्चों हम एम्बुलेंस को बुलाने के लिए वन जीरो टू नंबर डायल करते हैं। यस इट इज़ ट्रू, बच्चों ये सही है। We dial one zero zero number to call the fire brigade. बच्चों हम फायर ब्रिगेड को बुलाने के लिए वन जीरो जीरो नंबर डायल करते हैं। तो बच्चों ये गलत है, हम वन जीरो वन डायल करते हैं। नेक्स्ट है traffic police controls the traffic on roads. सड़कों पर ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक को नियंत्रित करती है। Yes it is true, right का निशान लगाएंगे ट्रू पर। नेक्स्ट है uniform of police and traffic police are different. Traffic police की और पुलिस की जो यूनिफॉर्म होती है वो अलग-अलग होती है। यस इट इज़ ट्रू, तो बच्चों ट्रू पर निशान लगाएंगे। Colour of fire engine is red. Fire engine का जो कलर होता है वो रेड होता है। Yes it is true. Next is we call police to protect from the dispute and danger. हम झगड़ों और खतरों से बचने के लिए पुलिस को कॉल करते हैं। तो बच्चों ये भी सही है, यहाँ पर ट्रू पर निशान लगाएंगे। We should stay in a queue at bus stop. हमें बस स्टॉप पर लाइन में खड़े होना चाहिए। तो बच्चों हाँ ये बात भी सही है, ट्रू पर निशान लगाएंगे। We visit a railway station to catch a train to go somewhere. Rail के द्वारा कहीं भी जाने के लिए हमें रेलवे स्टेशन पर जाना होता है। Next is tick the correct option. बच्चों यहाँ पर सही ऑप्शन पर निशान लगाना है। First is we can buy pen, pencils, paper and envelopes from a. हम पेन, पेंसिल्स, पेपर और लिफाफे जो है कहाँ से खरीदते हैं? स्टेशनरी शॉप से, केमिस्ट शॉप से या फिर ग्रोसरी स्टोर से। तो बच्चों इसका सही ऑप्शन है स्टेशनरी शॉप से। Next is we can buy food items and other essential goods from a. हम खाने के आइटम और जो ज़रूरी सामान है उसे कहाँ से खरीदते हैं? स्टेशनरी शॉप से, केमिस्ट शॉप से या फिर ग्रोसरी स्टोर से। तो बच्चों इसका सी ऑप्शन सही है, ग्रोसरी स्टोर से। Next is we buy medicines and cosmetics products from a. हम कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट और जो दवाइयाँ हैं कहाँ से खरीदते हैं? मिल्क बूथ से, केमिस्ट शॉप से या फिर ग्रोसरी स्टोर से। तो बच्चों इसका सही ऑप्शन है केमिस्ट शॉप से। Next is we dial number to call an ambulance. Ambulance को कॉल करने के लिए किस नंबर को डायल करते हैं? वन जीरो वन, वन जीरो टू या फिर वन जीरो जीरो। तो बच्चों हम किसको करते हैं? वन जीरो टू को। तो इसका बी ऑप्शन सही है।
अब है number five, a place which is not a big as hospital, एक ऐसा स्थान जो हॉस्पिटल के जितना बड़ा नहीं है एंड हैज़ डॉक्टर इज, लेकिन वहाँ पर डॉक्टर होते हैं, उसे क्या कहते हैं? Bus stand, dispensary, police station. तो बच्चों करेक्ट ऑप्शन है बी, इट मीन्स डिस्पेंसरी, जहाँ पर दवाइयाँ मिलती हैं। Next is we can withdraw money at all hours from the, हम 24 घंटे यानी कि कभी भी किसी भी समय पैसे निकाल सकते हैं, कहाँ से? बैंक से, केमिस्ट शॉप से या फिर एटीएम से। तो बच्चों करेक्ट ऑप्शन है सी, एटीएम से। Next is we can send letters through to our families and others, हम अपने परिवार वालों को और अन्य लोगों को किसके माध्यम से पत्र भेज सकते हैं? Post office, chemist shop, milk booth. तो बच्चों हम किसके माध्यम से भेज सकते हैं? पोस्ट ऑफिस के द्वारा। तो इसका ए ऑप्शन सही है। Life skill, plants are friends. बच्चे जो प्लांट्स होते हैं वो हमारे मित्र होते हैं। Plants provides us oxygen which is essential for life. पौधे हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं जो कि हमारे जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। Food, shelter, medicine, woods, flowers etcetera. और क्या क्या देते हैं? खाना, रहने के लिए आश्रय, दवाइयाँ, लकड़ी, फूल आदि। Plants keep on giving us things which are essential for our living. Plants जो हैं वो हमें हमेशा चीज़ें देते रहते हैं जो कि हमारे जीवन के लिए बहुत ही आवश्यक हैं। And take care of us, और हमारा ध्यान रखते हैं, लाइक आर ट्रू फ्रेंड्स, हमारे सच्चे दोस्त की तरह। यूजेज ऑफ प्लांट्स, तो बच्चों आप यहाँ देख सकते हैं कि हमें प्लांट से कौन-कौन सी चीज़ें मिलती हैं। वी ऑल शुड रेस्पेक्ट, हमें पेड़ों का सम्मान करना चाहिए, एंड लव प्लांट्स, और उनको प्रेम करना चाहिए, as they are our life line, क्योंकि वो हमारी लाइफ लाइन है। अब है बच्चों identify the things we get from plants. अब उन चीज़ों को पहचानना है जो हमें प्लांट्स से मिलती हैं। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में वुड है जो कि हमें प्लांट से मिलती है। नेक्स्ट बच्चों ये प्लास्टिक है, तो बच्चों ये हमें प्लांट से नहीं मिलती है। नेक्स्ट है वेजिटेबल्स, तो बच्चों ये वेजिटेबल्स हमें पेड़ पौधों से मिलती हैं, इट मीन्स प्लांट्स से मिलती हैं। नेक्स्ट है बच्चों ब्रिक, तो ब्रिक हमें किससे मिलती है? ब्रिक बच्चों मिट्टी के द्वारा बनती है, तो ये हमें पेड़ पौधों से नहीं मिलती। नेक्स्ट है फ्रूट्स, फ्रूट्स भी हमें प्लांट्स के द्वारा मिलते हैं और फ्लावर्स भी। संस्कार शाला, ब्रिटिश लीव इंडिया, अंग्रेजों भारत छोड़ो, किसने कहा? महात्मा गांधी ने। फूड में है include light foods like khichdi, porridge, idli and dhokla in your diet. बच्चों आप हल्का भोजन जैसे कि खिचड़ी, दलिया, इडली और ढोकला अपने डाइट में शामिल करें। Activity, perform a role of any freedom fighter. आप किसी भी फ्रीडम फाइटर का रोल परफॉर्म करेंगे। Make a video and send to your teacher, और इसकी एक वीडियो बनाएंगे जब उसका आप रोल प्ले करेंगे और अपने टीचर को भेजेंगे। स्पोर्ट्स में है प्ले कैरम विद फैमिली। बच्चों आप अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ कैरम गेम खेलेंगे।
Daily routine. Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। Take a bath daily. रोजाना नहाएं। Drink plenty of water. पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balanced diet. और संतुलित भोजन लें। Avoid touching your face. अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently. और अपने हाथों को बार बार धोएं। Complete your homework on time. समय पर अपना गृह कार्य पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.